नमस्कार दोस्तों, studywithPawanPradeep में आप सब लोगों का स्वागत है। चर्चा की जा रही थी कक्षा सात हमारा अतीत का पाठ नंबर नौ क्षेत्रीय संस्कृतियों का निर्माण। इसके भाग एक पर हम चर्चा कर चुके हैं। ये आज भाग दो पर चर्चा करेंगे। उससे पहले मैं आप लोगों को एक मिनट में जो भाग एक में चर्चा की उसके बारे में यहाँ पर एक बार फिर से रिवीजन करा दें। जैसे कि हमने देखा था भाग एक में चेर और मलयालम भाषा का विकास कैसे हुआ था और लीला तिलकम जो व्याकरण और काव्यशास्त्र से संबंधित ग्रंथ था वह मणिप्रवालम शैली में लिखा गया। और साथ ही साथ यहाँ की अगर बात करें तो शासक और धार्मिक परंपराएँ में हमने देखा था जगन्नाथी संप्रदाय किस तरीके से जगन्नाथ को भगवान विष्णु के रूप में प्रतिष्ठित किया गया। और साथ ही साथ हमने देखा था राजपूत और सूरवीरता की परंपराएँ किस तरीके से राजपूत राजस्थान क्षेत्र से संबंधित यहाँ पर देखा था। और स्वामी भक्ति प्रेम और मित्रता, शौर्य, क्रोध और संवेगों का इनका चित्रण देखा था। साथ ही साथ हमने क्षेत्रीय सीमांतों से परे कथक नृत्य की कहानी देखी थी, किस प्रकार से कथक नृत्य को जो पहले कथाकार कहानी के रूप में कहा करते थे फिर वह राष्ट्र लीला के रूप में बदली और साथ ही साथ मुगल बादशाहों के वहाँ वह नृत्य के रूप में परिवर्तित होने लगा और दो घरानों में फूला फला था और राजस्थान जयपुर में और लखनऊ के अंतिम अवध के अंतिम नवाब वाजिद अली शाह के संरक्षण में। और साथ ही साथ हमने शास्त्रीय नृत्य जो वर्तमान में है उन पर एक नज़र दौड़ाई थी। भरतनाट्यम तमिलनाडु, कथकली केरल और साथ ही साथ हमने इसी में उड़ीसा, ओडिसी उड़ीसा, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, मणिपुरी मणिपुर, यहाँ तक हम चर्चा कर चुके थे। आइए इससे आज आगे चर्चा करेंगे। आज आगे हम देखेंगे कि किस तरीके से यहाँ पर जो लघु संरक्षकों के लिए चित्रकला या लघु चित्रकला की परंपरा का सर्जन हुआ या विकास हुआ उसके बारे में हम यहाँ पर देखेंगे। संरक्षकों के लिए चित्रकला या लघु चित्रों की परंपरा, जो संरक्षक होते थे चित्रकारों के, उनके लिए चित्रकला या लघु चित्रकला का विकास कैसे हुआ। एक अन्य परंपरा जो कई रीतियों से विकसित हुई थी वह थी लघु चित्रों की परंपरा। लघु चित्र जैसे कि नाम से ही पता चलता है छोटे आकार के चित्र होते हैं जिन्हें आमतौर पर पर जल रंगों से कपड़े या कागज पर चित्रित किया गया। प्राचीनतम लघु चित्र तालपत्रों अथवा लकड़ी की तख्तियों पर चित्रित किए गए थे। इनमें से सर्वाधिक सुंदर चित्र जो पश्चिम भारत में पाए गए जैन ग्रंथों को सचित्र बनाने के लिए किए गए हैं। उसके बाद अगर हम देखें मुगल बादशाह अकबर है, जहांगीर है, शाहजहां है, ने अत्यंत कुशल चित्रकारों को संरक्षण प्रदान किया था, जो प्रारंभिक रूप से इतिहास और काव्य की पांडुलिपियाँ चित्रित करते थे। ये पांडुलिपियाँ आमतौर पर चटक रंगों में चित्रित की जाती थी और उसमें दरबार के दृश्य है, लड़ाई तथा शिकार के दृश्य हैं, सामाजिक जीवन के अन्य महत्वपूर्ण पहलू चित्रित किए जाते थे। जो मुगल दरबार में चित्रकला का विकास हुआ, लघु चित्रों में क्या बनाए जाते थे, दरबार के दृश्य हैं, लड़ाई के दृश्य हैं या शिकार के दृश्य बनाए जाते थे। जैसे कि यहाँ पर अकबर को दिखाया गया है कि वह शिकार के लिए किस प्रकार से गए हैं और उसका एक लघु चित्र यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। अकबर शिकार के दौरान यहाँ पर हैं। आइए आगे देखें कि अक्सर उपहार के तौर पर भी इन चित्रों का आदान प्रदान किया जाता था और ये कुछ गिने चुने लोग, लोगों, बादशाह और उसके घनिष्ठ जनों द्वारा ही देखी जा सकते थे। जो ये लघु चित्र थे मुगल काल में, वह उनके घनिष्ठ लोगों के ही द्वारा देखे जा सकते थे। जो बादशाह थे, उनके जो घनिष्ठ लोग थे, वही इन चित्रों को देख सकते थे। मुगल साम्राज्य के पतन के साथ अनेक चित्रकार दरबार छोड़कर नए उभरने वाले क्षेत्रीय राज्यों के जो अध्याय दस में हम पढ़ेंगे के दरबारों में चले गए। परिणाम स्वरूप मुगलों की कलात्मक रुचियों ने दक्षिण के क्षेत्रीय दरबारों और राजस्थान के राजपूती राज दरबारों को प्रभावित किया। जो मुगलों के चित्रकार थे वह दक्षिण की ओर चले गए, राजस्थान की ओर चले गए, लेकिन इसके साथ ही उन्होंने अपनी विशिष्ट विशेषताओं को सुरक्षित रखा और उनका विकास भी किया। मुगल उदाहरणों का अनुसरण करते हुए शासकों तथा उनके दरबारी मुगल उदाहरणों का जो अनुसरण था उसी का शासकों तथा उनके दरबारी दृश्यों को चित्रित किए जाने लगे। उसके साथ साथ जो मेवाड़ है, जोधपुर है, बूंदी है, कोटा है, किशनगढ़ है जैसे केंद्रों में पौराणिक कथाओं तथा काव्यों के विषय में चित्र क्या किए जाने लगे, चित्रित किए जाने लगे या चित्रण बराबर जारी रहा। ऐसा ही अन्य क्षेत्र था आधुनिक हिमाचल प्रदेश के इर्द गिर्द हिमाचल की तलहटी का इलाका था। प्रदेश के इर्द गिर्द हिमाचल के तलहटी का इलाका था। सत्रहवीं शताब्दी के बाद के वर्षों में इस क्षेत्र में लघु चित्रकला की एक साहसपूर्ण एवं भाव प्रवण शैली का विकास हो गया, जिसे बसोहली शैली कहा जाता है। बसोहली शैली का विकास कब हुआ? सत्रहवीं शताब्दी में हुआ। कहाँ हुआ? हिमाचल प्रदेश के तलहटी या नीचे वाले क्षेत्रों में हुआ। उसके बाद देखें यहाँ जो सबसे अधिक लोकप्रिय पुस्तक चित्रित की गई वह थी भानुदत्त की रसमंजरी। प्रश्न पूछा जा सकता है, रसमंजरी किसने लिखी या किसके द्वारा चित्रित की गई है? रसमंजरी भानुदत्त। उसके बाद आगे हम देखें, सत्रह सौ उनचालीस में नादिर शाह के आक्रमण और दिल्ली विजय के परिणाम स्वरूप मुगल कलाकार मैदानी इलाकों की अनिश्चितताओं से बचने के लिए पहाड़ी क्षेत्रों की ओर पलायन कर गए। सत्रह सौ उनचालीस प्रश्न पूछा जाता है कि नादिर शाह का आक्रमण कब हुआ? नादिर शाह का आक्रमण सत्रह सौ उनचालीस में हुआ। नादिर शाह ने यहाँ बिल्कुल जो मुगलों का शासन चल रहा था उसे तहस नहस कर डाला और दिल्ली को कई दिनों तक लूटा और पूरे दिल्ली को तहस नहस कर दिया और इससे पूरे मैदानी क्षेत्र में हाहाकार मच गया, जिससे कि कलाकारों ने भी अपने आप को, चित्रकारों ने भी अपने आप को सुरक्षित महसूस नहीं किया और अपनी सुरक्षा के लिए उन्होंने क्या कर दिया, पहाड़ी राज्यों की ओर पलायन प्रारंभ कर दिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक चित्र दिया गया है महाराणा राम सिंह सेकंड का, जो राजपूत थे, उनको होली खेलते हुए यहाँ पर दिखाया गया है। आप चित्र के माध्यम से देख पा रहे होंगे कि वह किस तरीके से यहाँ पर होली खेल रहे हैं। आइए चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं एक और चित्र। जब पहाड़ी कला का विकास हुआ या नहीं, उसे क्या कहा गया? उसे कहा गया कांगड़ा शैली। कृष्ण राधा और उसकी सखियाँ पहाड़ी लघु चित्र में है, जिसे कांगड़ा शैली कहा जाता है। आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे। आइए चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। कहाँ चले गए? पहाड़ों की ओर चले गए और वहाँ जाते ही आश्रयदाता तैयार मिले। जब पहाड़ों की ओर ये मैदानी क्षेत्रों के चित्रकार गए तो वहाँ आश्रयदाता उनको मिले, जिसके फलस्वरूप चित्रकारी की कांगड़ा शैली का विकास हुआ या कांगड़ा शैली विकसित हुई। अठारहवीं शताब्दी के मध्य तक कांगड़ा के कलाकारों ने एक नई शैली विकसित कर ली, जिसे लघु चित्रकारी में एक नई जान डाल दी। उसकी प्रेरणा का स्रोत वहाँ की वैष्णव परंपराएं थी।
इस समय ठंडे नीले और हरे रंगों सहित कोमल रंगों का प्रयोग और विषयों का काव्यात्मक निरूपण का कांगड़ा शैली की क्या थी विशेषता थी। जैसे कि आप लोगों ने यहाँ पर देखा था अभी चित्र के माध्यम से कांगड़ा शैली में इस तरीके से यहाँ पर चित्र बनाए जाते थे और जो एक पहाड़ी शैली थी। यहाँ आगे देखते हैं, स्मरण रहे कि साधारण स्त्री पुरुष भी बर्तनों, दीवारों और कपड़ों, फर्श आदि पर अपनी कलाकृतियाँ चित्रित करते थे। जो साधारण स्त्री पुरुष होते थे वह भी क्या करते थे, बर्तन हैं, दीवार हैं, कपड़े हैं, फर्श हैं, इन पर अपनी कलाकृतियाँ चित्रित करते थे। कला के लिए इन नमूनों में से कुछ न कुछ ही कुछ बच पाए हैं, कुछ ही बच पाए हैं। इसके विपरीत लघु चित्र जो है राजमहलों में सावधानी पूर्वक रखे जाते थे, जिससे वे सदियों तक क्या रहे, सुरक्षित रहे। उसे देखें, उसके बाद देखें बंगाल नज़दीक से एक नज़र में एक क्षेत्रीय भाषा का विकास। बंगाल कहने से मतलब हमें पता चलता है कि वहाँ पर बांग्ला भाषा रही होगी। जैसे कि हमने प्रारंभ में देखा था, हम अक्सर क्षेत्रों के नाम वहाँ के निवासियों द्वारा बोले जाने वाली भाषा के अनुसार निर्धारित करते हैं, इसलिए हम यह मान सकते हैं कि बंगाल के लोग हमेशा बंगाली या बांग्ला ही बोलते थे। किंतु यह दिलचस्प बात है कि आज बंगाली संस्कृत से निकली हुई भाषा मानी जाती है। प्रश्न पूछा जा सकता है, बंगाली का विकास किससे हुआ? संस्कृत से हुआ। प्रारंभिक ईसा या ईसा पूर्व प्रथम सहस्त्राब्दी के मध्य भाग के मध्य भाग के संस्कृत ग्रंथों के अध्ययन से पता चलता है कि बंगाल के लोग संस्कृत से उपजी भाषाएँ नहीं बोलते थे, तो फिर वो नई भाषा का उद्भव कैसे हुआ? ईस्वी पूर्व चौथी शताब्दी से बंगाल और मगध दक्षिण बिहार के वाणिज्यिक संबंध स्थापित होने लगे थे, जिसके कारण संभवतः संस्कृत का प्रादुर्भाव क्या हुआ, बढ़ता गया, प्रभाव बढ़ता गया। चौथी शताब्दी के दौरान गुप्तवंशी शासकों ने उत्तरी बंगाल पर अपना राजनीतिक नियंत्रण स्थापित कर लिया और वहां ब्राह्मणों को बसाना शुरू कर दिया। इस प्रकार गंगा की मध्य घाटी के भाषाई तथा सांस्कृतिक प्रभाव अधिक प्रबल हो गए और सातवीं शताब्दी में चीनी यात्री हुआन हेंग स्वांग ने यह पाया कि बंगाल में सर्वत्र संस्कृत से संबंधित भाषाओं का प्रयोग हो रहा है। आठवीं शताब्दी से पाल शासकों के अंतर्गत एक क्षेत्रीय राज्य का उद्भव हो गया, जो हमने अध्याय दो में देखा था। चौदहवीं और सोलहवीं शताब्दी के बीच बंगाल पर सुल्तानों का शासन रहा, जो दिल्ली में स्थित शासकों से स्वतंत्र थे, जो अध्याय तीन में देखा।
पंद्रह सौ छियासी में जब अकबर ने इस प्रदेश बंगाल को जीत लिया तो उसे सूबा माना जाने लगा। प्रश्न पूछा जा सकता है कि अकबर ने बंगाल को कब जीता? अकबर ने बंगाल को पंद्रह सौ छियासी में जीता। उसके बाद हम देखें कि उस समय प्रशासन की भाषा तो फारसी थी, लेकिन बंगाली एक क्षेत्रीय भाषा के रूप में विकसित हो गई। प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि मुगलों की राज दरबार की भाषा क्या थी? फारसी थी। वस्तुतः पंद्रहवीं शताब्दी तक आते आते भाषाओं तथा बोलियों का बंगाली समूह एक सामान्य साहित्यिक भाषा के रूप में एकबद्ध हो गया। यह साहित्यिक भाषा उस समय क्षेत्र के पश्चिमी भाग की बोलचाल की भाषा थी, जिसे अब पश्चिम बंगाल कहा जाता है। यद्यपि बंगाली का उद्भव संस्कृत से हुआ है, पर यह अपने क्रम विकास की अनेक अवस्थाओं से गुजरी है। इसके अलावा गैर संस्कृत शब्दों का एक विशाल शब्द भंडार जो जनजातीय भाषाओं, फारसी और यूरोपीय भाषाओं सहित अनेक स्रोतों से इसे प्राप्त हुआ है, आधुनिक बंगाली का एक हिस्सा बन गया है। बंगाली के प्रारंभिक साहित्य को दो श्रेणियों में बांटा जा सकता है। एक श्रेणी संस्कृत की ऋणी है और दूसरी स्वतंत्र। पहली श्रेणी में संस्कृत महाकाव्यों के अनुवाद, मंगल काव्य, शाब्दिक अर्थों में शुभ या नहीं मांगलिक काव्य जो स्थानीय देवी देवताओं से संबंधित है और भक्ति साहित्य जैसे गौड़ी वैष्णव आंदोलन के नेता श्री चैतन्य देव की जन जीवनियाँ जो अध्याय आठ में शामिल थी। दूसरी श्रेणी में नाथ साहित्य शामिल है, जैसे मैनावती गोपीचंद्र के गीत, धर्म ठाकुर की पूजा से संबंधित कहानियाँ, परिकथाएँ, लोक कथाएँ और गाथा गीत। ये क्या है, बंगाली भाषा में ही विशुद्ध रूप से लिखी गई हैं। उसके बाद देखें हम मैनावती गोपीचंद्र और धर्म ठाकुर के बारे में यहाँ पर दिया गया है। नाथ लोग संन्यासी होते थे, तरह तरह की यौगिक क्रियाएं करते थे। यह गीत विशेष जो अक्सर अभिनीत किया जाता था, यह बताता है कि रानी मैनावती अपने पुत्र गोपीचंद्र को अनेक बाधाओं के समक्ष संन्यास का मार्ग अपनाने को किस प्रकार प्रोत्साहित प्रोत्साहित किया करती थी। धर्म ठाकुर एक क्षेत्रीय लोकप्रिय देव है, जिसकी पूजा अक्सर एक पत्थर या काष्ठ की मूर्ति के रूप में की जाती है। प्रश्न पूछा जाएगा कि मैनावती किसकी माता थी? मैनावती गोपीचंद्र की माता थी, या गोपीचंद्र की माता का नाम क्या था? मैनावती था। पहली श्रेणी के ग्रंथों का काल निर्णय करना अपेक्षाकृत सरल है, क्योंकि ऐसे अनेक पांडुलिपियां पाई गई हैं जिसमें यह इंगित किया गया है कि उनकी रचना पंद्रहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध और आठवीं शताब्दी के मध्य भाग के बीच की गई थी। दूसरी श्रेणी की कृतियाँ मौखिक रूप से कहीं सुनी जाती थी, इसलिए उनका काल निर्णय सही सही नहीं किया जा सकता है। वे खास तौर पर पूर्वी बंगाल में लोकप्रिय थी, जहाँ ब्राह्मणों का प्रभाव अपेक्षाकृत क्या था, कम था। उसके बाद हम देखें पीर और मंदिर। पीर का अर्थ क्या है? पीर फारसी भाषा का शब्द है, जिसका अर्थ है आध्यात्मिक मार्गदर्शक। पीर का शाब्दिक अर्थ आध्यात्मिक मार्गदर्शक। सोलहवीं शताब्दी के लोगों ने बड़ी संख्या में पश्चिम बंगाल से कम उपजाऊ क्षेत्रों को छोड़कर दक्षिण पूर्वी बंगाल के जंगली तथा दलदली इलाकों में प्रवास करना शुरू कर दिया था। ज्यों ज्यों वे पूर्व की ओर बढ़ते गए, वे जंगलों को साफ करके भूमि में धान की खेती करने लगे। शनै शनै क्या हुआ, धीरे धीरे स्थानीय मछुआ और स्थानांतरित खेती करने वाले लोग जो अक्सर जनजाति थे, किसानों के नए समुदाय में मिल गए। इन्हीं दिनों बंगाल पर मुगलों का नियंत्रण स्थापित हो गया, जिन्होंने पूर्वी डेल्टा के केंद्रीय भाग में स्थित ढाका नगर में अपनी राजधानी स्थापित की। अधिकारी और कर्मचारी लोग भूमि प्राप्त करके अक्सर उस भूमि पर मस्जिदें बना लेते थे। इन इलाकों के धार्मिक रूपांतरण के केंद्र के रूप में काम आती थी ये जो मस्जिदें होती थी। प्रारंभ में बाहर से आकर यहाँ बसने वाले लोग इस अस्थिर परिस्थितियों में रहने के लिए कुछ व्यवस्था का आश्वासन चाहते थे। ये सुख सुविधाएँ तथा आश्वासन उन्हें समुदाय के नेताओं ने प्रदान की। ये नेता शिक्षकों और निर्णायकों की भूमिका भी अदा करते थे। कभी कभी ऐसा समझा जाता था कि ये नेताओं के पास लौकिक शक्तियाँ हैं। स्नेह और आदर से लोग इन्हें पीर कहा करते थे। आध्यात्मिक ज्ञान जो देते थे उन्हें पीर कहा जाता था। जैसे कि आप लोगों ने देखा, ये लोगों की क्या करते थे, जो नए लोग वहाँ पर आते थे उनकी मदद करते थे। इस पीर श्रेणी में संत या सूफी या धार्मिक महानुभाव, साहसी, उपनिवेशी, देवत्व प्राप्त सैनिक एवं योद्धा, विभिन्न हिंदू एवं बौद्ध देवी देवता और यहाँ तक कि जीवात्माएँ भी शामिल थे। इन पीरों में किसी एक धर्म के लोग नहीं थे, अनेक धर्मों के लोग थे और अनेक प्रकार के देवी देवता यहाँ पर पूजे जाते थे। पीरों की पूजा पद्धतियाँ बहुत ही लोकप्रिय हो गई। उनकी मज़ारें बंगाल में सर्वत्र पाई जाती हैं। बंगाल में पंद्रहवीं शताब्दी के बाद वाले वर्षों में मंदिर बनाने का दौर जोरों पर रहा, जो उन्नीसवीं शताब्दी में आकर समाप्त हो गया। उसने देखा है हमने अध्याय दो से पाँच तक की मंदिर और अन्य धार्मिक भवन अक्सर उन व्यक्तियों या समूहों द्वारा बनाए जाते थे जो शक्तिशाली बन रहे थे। वे इसके माध्यम से अपनी शक्ति और भक्तिभाव का प्रदर्शन करना चाहते थे। बंगाल में साधारण ईंटों और मिट्टी गारे के अनेक मंदिर निम्न सामाजिक समूहों जैसे कालू तेली, कसारी, घंटा धातु के कारीगर, आदि के समर्थन में बने थे। यूरोप की व्यापारिक कंपनियों के आ जाने से नए आर्थिक अवसर पैदा हुए। इन सामाजिक समूहों से संबंधित अनेक परिवारों ने इन अवसरों का लाभ उठाया। जैसे जैसे लोगों की सामाजिक तथा आर्थिक स्थिति सुधरती गई, उन्होंने इन स्मारकों के निर्माण के माध्यम से अपना प्रस्थिति या प्रतिष्ठा की घोषणा कर दी। जब स्थानीय देवी देवता जो पहले गाँवों में छान छप्पर वाली झोपड़ियों में पूजे जाते थे, को ब्राह्मणों द्वारा मान्यता प्रदान कर दी गई तथा उनकी प्रतिमाएँ मंदिरों में स्थापित की जाने लगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक दोलचा छप्परदार झोपड़ी है यहाँ पर, और यहाँ पर आप साथ ही साथ देख सकते हैं एक चौचाला मंदिर है यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे। आइए आगे चर्चा को बढ़ाते हुए हम चर्चा करते हैं कि किस प्रकार से यहाँ गोपियों के साथ कृष्ण श्यामपुर मंदिर में पकी मिट्टी का एक पटिया विष्णुपुर का है यहाँ पर दिखाया गया है, आप लोग चित्र में देख रहे हैं। आइए चर्चा को हम आगे बढ़ाते हैं। इन मंदिरों की शक्ल आकृति बंगाल की छप्परदार झोपड़ियों की तरह दो लाचा, दो चाला या नहीं दो छतों वाली या चौचाला चार छतों वाली होती थी। पांचवें अध्याय में वर्णित बंगाली गुंबद को याद करें। इसके कारण मंदिरों की स्थापत्य कला में विशिष्ट बंगाली शैली का क्या हुआ था, प्रादुर्भाव हुआ था, जो अपेक्षाकृत अधिक जटिल चौचाला यानी चार छतों वाली ढांचे में चार त्रिकोणीय छतें चार दीवारों पर रखी जाती थी। आप लोगों को याद रखना पड़ेगा कि बंगाली गुंबद किस प्रकार के होते थे या चौचाला गुंबद या चौचाला चार छतों वाली जो संस्कृति थी, मंदिर बनाने की कला थी, वह कहाँ विकसित हुई? वह बंगाल में विकसित हुई। जो ऊपर क्या रखी जाती थी, तिर्यक रेखा या नहीं एक बिंदु पर रखी जाती थी। मंदिर आमतौर पर एक वर्गाकार चबूतरे पर बनाए जाते थे, उसके भीतरी भाग में कोई सजावट नहीं होती थी, लेकिन अनेक मंदिर की बाहरी दीवारें में क्या होती थी, चित्रकारी, सजावटी टाइलें मिट्टी की पट्टियों से सजी होती थी। कुछ मंदिरों में विशेष रूप से पश्चिमी बंगाल के बांकुरा जिले में विष्णुपुर के मंदिरों में ऐसी सजावटें अत्यंत उत्कृष्ट कोटि तक पहुंच चुकी थी। उसके बाद हम देखें यहाँ पर मछली भोजन के रूप में परंपरागत भोजन सभी आदतें आमतौर पर स्थानीय रूप से उपलब्ध खाद्य पदार्थों पर निर्भर करती है। कोई भी क्षेत्र होता है वहाँ पर जो खाने की आदतें होती हैं, वहाँ जो चीज़ें आसानी से मिल जाती हैं उनसे संबंधित होती हैं। जैसे बंगाल में मछली आराम से मिल जाता है तो वहाँ के लोग मछली और चावल खाते हैं, क्योंकि धान भी वहाँ पर नदियों के डेल्टा में आसानी से उगाया जाता है और मछली भी आसानी से प्राप्त किया जाता है। तो इसलिए जो बंगाली लोग हैं उनका एक प्रमुख आहार है चावल एवं मछली। परंपरागत भोजन संबंधी आदतें क्या हैं? जो चीज़ें वहाँ पर स्थानीय रूप से उपलब्ध खाद्य पदार्थों पर निर्भर करती थी। बंगाल एक नदी मैदान है जहाँ मछली और धान की उपज बहु बहुआयात होती है, इसलिए यह स्वाभाविक है कि, कि इन दोनों वस्तुओं को गरीब बंगालियों की भोजन सूची में प्रमुख स्थान प्राप्त है। मछली पकड़ना वहाँ की प्रमुख, वहाँ का क्या है, एक प्रमुख धंधा रहा है। बंगाली साहित्य में मछली का स्थान स्थान पर उल्लेख मिलता है। इससे ज़्यादा और क्या हो सकता है कि मंदिरों और बौद्ध विहारों की दीवारों पर जो मिट्टी की पट्टियाँ लगी हैं उसमें भी मछलियों को साफ करते हुए और टोकरियों से भर भर कर बाजार ले जाते हुए दर्शाया गया है। जो मतलब मंदिर है या बौद्ध विहार है, उनकी दीवारों पर भी इस प्रकार की चित्रकारी दिखाई गई हैं। और यहाँ पर देखिए, घरेलू उपयोग के लिए मछली तैयार करते हुए विशाल लक्ष्मी मंदिर से पकी मिट्टी का एक फलक मिला है जो आरामबाग में है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, देखें कि किस प्रकार से वहाँ पर क्या करते थे लोग। मछली का स्थान स्थान पर उल्लेख मिलता है। इससे ज़्यादा क्या होगा कि मंदिरों और बौद्ध विहारों में भी क्या है, वहाँ की दीवारों पर पट्टियाँ लगी हैं, उसमें भी मछलियों को साफ करते हुए दिखाई गया है। जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, ये मछली पकड़े हुए हैं और साथ ही साथ इसे भोजन के रूप में बनाने की प्रक्रिया चल रही है। ब्राह्मणों को समय भोजन करने की अनुमति नहीं थी, लेकिन स्थानीय आहार में मछली की लोकप्रियता को देखते हुए ब्राह्मण धर्म के विशेषज्ञों ने बंगाली ब्राह्मणों के लिए इस निषेध में ढील दे दी। बृहद धर्म पुराण, जो बंगाल में रचित तेरहवीं शताब्दी का संस्कृत ग्रंथ है, ने स्थानीय ब्राह्मणों को कुछ खास किस्मों की मछली खाने की क्या दे दी, अनुमति दे दी। आइए देखें उसके बाद कि यूरोप में राष्ट्र राज्यों का उदय कैसे हुआ। अठारहवीं शताब्दी के अंत तक यूरोप के लोग स्वयं को एक साम्राज्य जैसे ऑस्ट्रेलिया, हंगरी साम्राज्य की प्रजा या किसी चर्च जैसे यूनानी रूढ़िवादी चर्च के सदस्य मानते थे, परंतु अठारहवीं शताब्दी के अंतिम दशकों तक ये लोग स्वयं एक ऐसे समुदाय के सदस्य के रूप में भी पहचाने जाने लगे जो एक भाषा जैसे कि फ्रेंच और जर्मन बोलते थे। मतलब पहले यह एक साम्राज्य के रूप में जाने जाते थे, बाद बाद में यह क्षेत्रीय भाषाओं के रूप में, जैसे फ्रेंच अगर भाषा है तो वो फ्रांस के क्षेत्र में, जर्मन अगर भाषा है तो वो जर्मनी के क्षेत्र में। प्रारंभिक उन्नीसवीं शताब्दी में रोमानिया में विद्यालयी पाठ्यपुस्तक ग्रीक के स्थान पर रोमानियन में लिखी जाने लगी, जो पहले ग्रीक भाषा चलती थी, लेकिन वह रोमानिया में अब रोमानियन भाषा में लिखी जाने लगी। हंगरी में लैटिन स्थान, लैटिन के स्थान पर हंगरियन को राजभाषा के रूप में अपनाया गया है और यह इसी प्रकार की अन्य प्रक्रियाओं लोगों को यह बोध कराया गया कि प्रत्येक भाषी समुदाय का एक अलग राष्ट्र था। उन्नीसवीं शताब्दी के अंतिम दशकों में इटली और जर्मनी के एकीकरण के लिए हुए आंदोलनों ने इस भावना को और अधिक बल दे दिया। ये चर्चा थी हमारी कक्षा सात हमारा अतीत का पाठ नंबर नौ। पाठ का नाम था क्षेत्रीय संस्कृतियों का निर्माण। इस प्रकार से हमने आज नौवां पाठ पढ़ा और जल्द ही इसके हम अभ्यास प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आप हमारे साथ यूं ही बने रहें। जय हिंद, जय भारत।